नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Intelligent Investment चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में देखेंगे 3 मार्च और 4 March Nifty, Nifty bank option market, साथ ही इंट्राडे के लिए आप कौन से शेयर ले सकते हो, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन आज के वीडियो में देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप फ्री डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो विद जीरो ब्रोकरेज, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अपस्टॉक की लिंक दी है, वहाँ से आप जाकर अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो देखिए, अगर आप इंट्राडे ऑप्शन मार्केट या कमोडिटी अगर खेल रहे हो तो देखिए जीरो ब्रोकरेज अच्छा होता है। जीरोधा और अपस्टॉक ये दो अच्छे ब्रोकर है हमारे इंडिया में, तो आप वहाँ से अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो। रही बात अगर शेयर खान को, ये देखिए हम इस एप्लीकेशन का सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस के लिए यूज़ करते हो, ज़्यादा कुछ नहीं। तो हम देखेंगे निफ्टी सेंसेक्स और निफ्टी बैंक। जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि 15,000 के अराउंड अगर निफ्टी जाती है, थोड़ा बहुत करेक्शन वहाँ से भी आएगा। सेंसेक्स का टारगेट यानी बीएसई का मैंने 50,000 दिया था और निफ्टी बैंक का लगभग 35,500 और 36,000 तक जाएगी, ऐसा मैंने कहा था। तो देखिए ज़्यादा मूवमेंट कुछ है नहीं, जैसे मैंने कहा था कि 1% के अराउंड ही होने वाली है। तो आपको क्या करना चाहिए, तो मेरी माने तो देखिए 36,000 के पार अगर कल निफ्टी बैंक ओपन होते ही जाएगा तो आप वहाँ से पुट ले लीजिए, सबसे बेहतर है। क्योंकि एक दिन में अगर उसी प्राइस के अराउंड अगर पुट लेते हो तो डेफिनेटली प्रॉफिट होगा, लेकिन आप उससे कम या ज़्यादा लोगों को लोगे तो डेफिनेटली लॉस होगा, क्योंकि एक्सपायरी 4 मार्च की है। मान लीजिए अपोजिट जाता है मार्केट, यहाँ से अगर निफ्टी बैंक गिरते हो तो देखिए 35,000 का कॉल ले लीजिए। प्रॉब्लम यही रहेगा कि कॉल के प्राइजेस और पुट के प्राइजेस दोनों के प्राइजेस गिरने वाले, जैसे एक्सपायरी आती है दोनों के प्राइजेस कम होते, तो उसी के अराउंड आपको प्राइस रेंज का अराउंड कॉल और पुट लेना है। जैसे मैंने डाउन और अप का टारगेट बताया, उसी हिसाब से आपको बाय करना है और सेल करना है। और ज़्यादा लालच नहीं, 10 या 15 पॉइंट के अराउंड अगर बढ़ती है, यानी 15 या 20% का रिटर्न भी हो सकता है अराउंड 915 टू 930 के बीच में, तो आप वहाँ से प्रॉफिट बुक कीजिए और जो मैं आगे बताने जा रहा हूँ वो स्ट्रेटजी आप यूज कीजिए। ये हो गई ऑप्शन मार्केट निफ्टी बैंक के लिए। ऑप्शन मार्केट निफ्टी के लिए देखिए, जैसे मैंने कहा था कि 15,000 तक निफ्टी जाने वाली है, तो वहाँ का पुट ले लीजिए। 15,000 जैसे ही कल क्रॉस होगा 15,000 या 15,100 मैक्स बता, वहाँ से थोड़ा सा पुट ले सकते हो और थोड़ी बहुत रिस्क हो सकती है, लेकिन करंट प्राइस के आपको पुट लेना है। 4 मार्च बहुत ही पास है, तो प्रीमियम गिर जाते, तो वहाँ से आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। एक दिन का वेट कीजिए, या फिर जैसे मैंने अराउंड आपको बताया 15,100 का अगर निफ्टी जाती है या फिर 15,000 तक उसी प्राइस में फ्लक्चुएट हो रही है, तो आप वहाँ से पुट लीजिए। और लगभग मान लीजिए 1115 अभी प्राइस चल रही है पुट की 15,000 का, तो 1120 30 से लेकर 1150 के अराउंड आप वेट कर सकते हो, क्योंकि अगले दिन दोनों ही कॉल और पुट की प्राइस गिरने वाली है। जैसे एक्सपायर आती है वैसे ही गिरती है। आने वाले वीक के मैं बाद में आपको बता सकता हूँ, क्योंकि आने वाले वीक में ऑप्शन मार्केट में अच्छे रिटर्न आने वाले, जैसे मैंने पिछले वीडियो में कहा था। तो हमें और क्या करना चाहिए, देखिए सबसे कम रिस्क अगर है तो ऑप्शन मार्केट में स्टॉक का ऑप्शन मार्केट खेलिए, डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। या फिर इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग, और इंट्राडे और स्विंग ट्रेडिंग के लिए जैसे मैंने टाटा मोटर्स बताया था पिछले वीडियो में, देखिए मैंने टारगेट यही बताया गया 315 टू 320 के अराउंड ले लीजिए, 345 या 350 के अराउंड फिर से सेल कीजिए टाटा मोटर्स। जैसे ही टाटा मोटर्स 350 के अराउंड जाता है वहाँ से आप अगले दिन शॉर्ट सेलिंग कर सकते हो या फिर ऑप्शन मार्केट में पुट ले सकते हो। जैसे जितना प्राइस है उसी करंट प्राइस का आपको पुट लेना है। टाटा मोटर्स का 345 अभी प्राइस चल रही है, मान लीजिए कल 350 में जाता है तो वहाँ से आप पुट ले लीजिए और टारगेट रखिए 330 और 320 के अराउंड। डेफिनेटली टाटा मोटर्स वहाँ से गिरेगा। बड़े मूवमेंट है देखिए 7 और 8 मार्च के अराउंड होने वाले, तो वहाँ की रिस्क मत ले लीजिए, थोड़ा बहुत आप वेट कर सकते हो प्राइस में। और रही बात है देखिए, तो ये देखिए HDFC और कोटक बैंक, जैसे मैंने ये कहा था कि कोटक बैंक और HDFC bank अपने ऑल टाइम हाई के अराउंड थोड़ा बहुत चल रही है, तो मेरे हिसाब से देखिए कोटक बैंक में सेलिंग होने वाली है, सेलिंग यहाँ से होने वाली है। मार्केट अगर थोड़ा बहुत गिरता हो तो मैं बता रहा हूँ सेलिंग कहाँ से कहाँ तक होती है। 1800 के अराउंड सेलिंग करनी है, 1750 के अराउंड यहाँ तक नीचे जाएगा कोटक बैंक। तो बेस्ट ऑप्शन यही है कि आप 7 मार्च और 8 मार्च के अराउंड रुकिए, क्योंकि बड़ी मूवमेंट जब होगी तब पुट का लॉस हो सकता है। तो अभी अराउंड आपको अगले दिन क्या करना है, मान लीजिए निफ्टी थोड़ी बहुत गिरती है या फिर कुछ और बढ़ती भी है, तो देखिए अगर कोटक बैंक बढ़ता भी है स्टॉक तो ये देखिए टारगेट क्या होना चाहिए। अगर कोटक बैंक कल पॉजिटिव ओपनिंग होती है तो 1880 और 70 के अराउंड ये डेफिनेटली जा सकता है, 60 मिनिमम बता रहा हूँ। वहाँ से आपको थोड़ा बहुत सेल करना है और 850 और 18 के 40 यानी 1850 और 40 के अराउंड आपको बाय करना है और 1860 और 80 के अराउंड आपको सेल करना है। डेफिनेटली यहाँ शॉर्ट सेलिंग हो सकती है। SBI के अराउंड देखिए इतनी मूवमेंट हुई नहीं, जैसे मैंने आपको कहा था कि ये प्राइस इतनी स्ट्रांग है तो यहाँ से शॉर्ट सेलिंग थोड़ी बहुत मुश्किल है, बाइंग देखी जा सकती है। SBI अगर शॉर्ट टर्म और स्विंग ट्रेडिंग के लिए तो 1 या 2 दिन में, तो जैसे मैंने आपको कहा था कि 390 के अराउंड बाइंग प्राइस बहुत अच्छी है और सेलिंग रहेगी 400 और मे बी 420 के अराउंड आसानी से ये जा सकता है।
और यहाँ बाइंग होगी और यहाँ सेलिंग के अराउंड जाएगा। और कौन सी, ये देखिए रिलायंस और भारतीय एयरटेल, जैसे मैंने कहा था कि पिछले वीडियो में भारतीय एयरटेल कहाँ है, यहाँ मैं यहाँ ढूंढता हूँ, देखिए थोड़ी सी इसकी भारतीय, देख सॉरी यहाँ मिस्टेक हो रही, या आ ही नहीं रहा है, नीचे आ गया। तो यहाँ हम देखेंगे भारतीय एयरटेल की थोड़े, ये देखिए जैसे मैंने कहा था पिछले वीडियो में थोड़ी बहुत मुश्किल आ रही है, उसकी वजह से डिफिकल्टी आ रही। ये देखिए भारतीय एयरटेल का अगर मैंने बताया था कि 520 का अराउंड बाई कीजिए, 510 मिनिमम जा सकता है, इस प्राइस में गया था, तो यहाँ बाइंग कीजिए और सेलिंग भारतीय एयरटेल की अराउंड रहेगी 550 से 580 के अराउंड सेलिंग होने वाली, यानी लगभग अभी भी भारतीय एयरटेल 2% से लेकर 5% बढ़ने वाला है। तो उसी के अराउंड आप भारतीय एयरटेल ले सकते हो। और सेलिंग कहाँ करनी है अगर भारतीय एयरटेल बढ़ता है तो ये देखिए 600 जब भी ये प्राइस के अराउंड आएगा नियर, सेलिंग आपको इस प्राइस में करनी है। नो रिस्क, स्टॉक मार्केट कहाँ भी जाए यहाँ से आपको सेल करना है। ऑप्शन और मार्केट के बता रहे, यहाँ से आप 600 का पुट ले लीजिए और बाइंग का टारगेट रखिए 550 के अराउंड। अराउंड 1 वीक के अंदर इतनी मूवमेंट होगी। तो नेक्स्ट जो है ये देखिए रिलायंस, टाइम जा रहा है इसलिए शॉर्ट में आपको सब बता रहा हूँ। जैसे मैंने कहा था कि रिलायंस का वेट कीजिए, रिलायंस जाने वाला है 2150 और 80 के अराउंड रिलायंस जाएगा। और यहाँ से आपको सेल करना है, सेल करना है 2180 के अराउंड और बाय करना है फिर से 2000 के अराउंड। इंट्राडे में भी आप इतना डिफरेंस में आप बाय कर सकते हो, थोड़ा थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है। तो उसी के अराउंड आप पुट भी ले सकते हो या फिर शॉर्ट सेलिंग भी कर सकते हो। लेकिन अभी प्राइस रेंज जो चल रही है 2106, तो ये थोड़े रिस्की प्राइस है। यहाँ से एक तो यहाँ बढ़ना चाहिए या फिर गिरना चाहिए। मान लीजिए अगर रिलायंस गिरता है 2080 या 2050 के अराउंड भी जाता है तो वहाँ से थोड़ा बाइक कर सकते हो आप शॉर्ट टर्म में, और 2000 यहाँ का टारगेट रखे, एक दिन के अंदर रिलायंस जा सकता है, 24 आवर्स का वेट लग सकता है, अगले दिन पॉजिटिव रैली हो सकती है। मार्केट ही कुछ इस हिसाब से चल रहा है। अगर आपको कोई और स्टॉक की इंफॉर्मेशन चाहिए, चाहे आईपीओ की हो गया या फिर निफ्टी 500 इंडेक्स की, तो मुझे कमेंट के ज़रिए बता सकते हो, मैं हर कमेंट का जवाब देता हूँ। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.